नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का टोटल सरकिट चनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे ये ओटू लिंक का स्मार्ट डिजिटल मल्टिमिटर है इसका मोडल नमबर है M2 आज इसकी अन्बोक्सिंग करेंगे और इसमें क्या-क्या फैसिलिटी है उस सभी को लाइव टेस्टिंग करेंगे पहले इसको ओबन करते हैं कि इसके अंदर मृटिमिटर के एक लीड आती है कि इसके साथ ये बैटरी भी आती है निच्छोटी वाली में इसमें जो रिमोट में लगती है वह वाली बैटरी है और इसकी आप साइज देखोगे तो ये ये ओन हो गया है और ये ओफ हो गया है और ये इसकी लीड है इसको continuity mode पर करते हैं यहां पर और अब इन दोनों लीड को आपस में टच करेंगे तो यहां पर display में देखेंगे 00 की counting आ रही है अब इसमें पहले resistance को test करेंगे resistance यहां पर जो resistance ले रहा हूँ मैं ये 1 ohm की resistance ले रहा हूँ और इसको test करते हैं तो ये auto range में ही दिखाएगा ये 1.2 ohm के लगबत दिखा रही है ये 1.2 ohm इसलिए दिखा रही है कुछ इस lead का भी resistance है इसलिए ये 1.2 ohm दिखा रही है देखेंगे यहां पर 0.2 ohm इस lead का भी resistance आ रहा है इसलिए ये 1.2 ohm दिखा रही है और यहां पर अब ज्यादा ohm की resistance को test करते हैं यहां पर ये 220 ohm की resistance है इसको test करते हैं तो यह 219.3 Ohm दिखा रहा है यहां पर Ohm का Indication आ रहा है और अब यह Mega Ohm का है और Kilo Ohm में लगाएंगे तो Kilo Ohm का Indication आ जाएगा इसमें यहां पर यह 100 Kilo Ohm की Resistance है इसको Test करते हैं तो यह 98.2 Kilo Ohm की Resistance दिखा रहे हैं और इस परकार इसमें डायोड को Test करेंगे यहां पर यहां पर इस डायोड को Test करेंगे जो इसका Drop Voltage है वो यह दिखाएगा इसमें Drop Voltage आ रहा है 0.42 Voltage है और अब Capacitor को Test करते हैं Capacitor को यहां पर टेस्ट करेंगे और Capacitor को जब भी भी टेस्ट करेंगे तो Capacitor की दोनों पिन को आपस में ऐसे सोट करेंगे तच करेंगे ताकि Capacitor में कोई Charge हो तो वो Discharge हो जाए अब यहां पर जो Capacitor ले रहा हूँ मैं यह 330 Micro Farad का है यह थोड़ा ओल्ड है Capacitor इसके Micro Farad को चेक करते हैं तो थोड़ी बहुत देर बाद में यह दिखा देगा अपने आप जो डिस्पले आएगी यहां पर इसका जो Micro Farad आ रहा है वो 289 Micro Farad आ रहा है यह छोटा Capacitor आता है फिलम Capacitor यह 100 Nano Farad का Capacitor है इसको टेस्ट करते हैं यह 83 Nano Farad दिखा रहा है और एक Capacitor को ओर टेस्ट करते हैं यह 22 Nano Farad का Capacitor है यह 21.8 Nano Farad दिखा रहा है और अब दूसरे Capacitor को ओर लेते हैं यहां पर यह Capacitor है 4.7 Micro Farad का Capacitor है इसको टेस्ट करते हैं यह 4.7 दिखा रहा है तो इस परकार से इसमें जो Capacitor है वो भी टेस्ट कर सकते हैं अब इसमें AC voltage और DC voltage को भी टेस्ट करेंगे AC voltage को test करते हैं अब यहाँ पर जो AC voltage आ रहा है वो auto range में ही आ रहा है यह 250 voltage यहाँ पर AC voltage आ रहा है अब इस voltage को मैं कम करता हूँ तो यह सही दिखा रहा है इसका point automatic ही change होएगा जैसे voltage कम होगा वैसे वैसे 40 voltage के बाद में 2 digit पर इसका point आ जाएगा automatic ही 36 voltage दिखा रहा है ऐसे अब इसमें AC current को test करते हैं AC current test करने के लिए यहाँ पर दो range है milli ampere और ampere अगर 200 milli ampere से कम ampere test करना है तो यहाँ पर test कर सकते हैं और यह lead यहाँ पर ही लगी रहेगी दोनों 200 milli ampere से अगर ज्यादा current test करना है तो यहाँ पर test कर सकते हैं और इस red वाली प्रोब को यहाँ पर लगाना होगा 10 ampere पे पहले इसमें milli ampere को ही test करते हैं AC ampere और DC ampere को select करने के लिए इस select button को दबाएंगे अभी यहाँ पर देखेंगे तो DC ampere पे यह select हो रखा है इसको यहाँ से दबाएंगे तो यह AC में आ गया यहाँ पर AC लिखा हुआ है इसके light को जलाएंगे पहले यहाँ पर जो hair hold का button है इसके पास में यहाँ पर यह brightness का निसाने इसको दबाएं रखेंगे तो यहाँ पर light भी जल जाएगी और इसको गोर से देखेंगे तो यहाँ पर AC का indication आ गया है अब यहाँ पर देखेंगे इसका जो milli ampere आ रहा है इस lamp का वो 224 milli ampere आ रहा है इसको और भी कम करते हैं milli ampere को जैसे voltage का level को कम करूंगा तो इसका milli ampere भी कम होगा ऐसे बिल्कुल कम से कम ampere को भी यह दिखा देगा और अब इसमें 10 ampere की range पे ampere को test करते हैं AC ampere पहले इसको ampere पे set करते हैं और फिर इसको AC पे select करते हैं अब यहाँ पर देखेंगे तो 0.25 ampere आ रहा है अब इसको और बढ़ाएंगे यहां से इसका 250 voltage पे 0.35 ampere आ रहा है इस परकार से AC voltage और AC ampere को भी test कर सकते हैं और अब इसमें DC ampere को भी test करते हैं और DC voltage को भी test करते हैं पहले DC current को ही test करेंगे यहां पर यह लगी हुई है इसको select button को दबाएंगे और इसको DC range पे करेंगे अब यहां पर देखेंगे DC ampere आ रहा है वो 0.38 ampere आ रहा है और जैसे जैसे मैं इस lamp को voltage बढ़ाऊंगा तो इसका current भी बढ़ेगा ऐसे और यह बहुत ही accuracy के साथ में यह current को दिखा रहा है यहां पर 0.94 ampere इसका current आ रहा है अब DC voltage को test करते हैं DC voltage पे कर दिया है इसको अब यहां पर जो DC voltage आ रहा है वो 17.1 voltage आ रहा है मैं इस voltage level को कम करता हूँ और voltage को और बढ़ाता हूँ वापस चिंतर voltage आ रहे हैं DC voltage अब इसमें यह frequency को भी test करते हैं multimeter को frequency range पे कर दिया है अब AC voltage से इसकी frequency को test करते हैं यहां पर देखेंगे यह frequency सही नहीं दिखा रहा है यहां पर यह 30 kHz के लगबग यह frequency दिखा रहा है साइद यह line के अंदर जो frequency आ रही है उसको भी यह detect कर रहा है इसलिए यह सही नहीं दिखा रहा है इसकी frequency को test करने के लिए यह PWM module आता है frequency का इससे इसकी frequency को test करेंगे यहां पर इसकी frequency है वो 2 Hz आ रही है और frequency को 1 Hz पे करते हैं तो यहां पर 1 Hz frequency आ रही है और इसका 21% duty cycle आ रहा है यह metered duty cycle नहीं दिखाएगा यह केवल frequency ही दिखाएगा अब यहां पर देखते हैं 1 Hz की frequency आ रही है और यहां पर 0.97 frequency आ रही है 0.97 Hz की frequency आ रही है इसको बढ़ाते है इसको लगबग मैं 10 Hz पे कर देता हूँ 11 Hz पे कर दिया है और यहां पर जो frequency आ रही है वो 10.7 के लगबग आ रही है और इस frequency को और बढ़ाते हैं यहां से इसको किलो हर्ड्स तक ले जाते हैं यह सही दिखाता है गया यहां पर 1.6 kHz की frequency आ रही है और यहां पर 1.5 kHz की frequency आ रही है और इस hold button से यहाँ पर इसको जो display आ रही है उसको hold भी कर सकते हैं ऐसे अब अठाएंगे तो यही रहेगी इसकी display दोस्तों इस multimeter की जो manual है वो यहाँ पर है इसकी यहाँ पर जो DC voltage की range है यहाँ पर 600 voltage तक maximum देख सकते हैं और ऐसी ही AC voltage की जो range है वो भी 600 voltage तक है और resistance की range है यह आपर 0.1 ohm से लेकर के 20 mega ohm तक इसमें resistance को test कर सकते हैं इसमें capacitor को test करने की range वो 2 nano farad से लेकर के 2000 micro farad तक इसमें test कर सकते हैं और यहाँ पर जो frequency की range है इसकी वो 2 lebih hertz तक इसमें frequency को test कर सकते हैं दोस्तों यह multimeter है मैंने maker mazar से मंगाया है online दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना कमेंट करना आप इस चनल पर नई हो चनल को जरूर सब्सक्राइब करना यह वीडियो आपको देखने के लिए धन्यवाद आप दिन सुब हो